हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे और घर पर खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आइए आज आपका अध्याय वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे समतल आकृतियों के संयोजनों के क्षेत्रफल की। आइए एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। आकृति में ए बी और सी डी केंद्र ओ वाले एक वृत्त के दो परस्पर लंब व्यास हैं तथा ओ डी छोटे वृत्त का व्यास है। यदि ओ ए बराबर सात सेंटीमीटर है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें देखिए हमें दिया है ओ डी जो है ये सात बटा दो हुआ और हमें दे रखा है कि ओ ए कितना है बच्चों, ओ ए है सात। ठीक है, अब हम कैसे निकालेंगे, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे और फिर इसका अर्ध गोले का क्षेत्रफल निकाल के उसमें से त्रिभुज का क्षेत्रफल हम घटा देंगे। आइए देखिए कैसे करते हैं। छोटे वृत्त की त्रिज्या हमारे पास कितनी हुई, सात बटा दो सेंटीमीटर। छोटे वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. इस प्रकार पाई गुना सात बटा दो का वर्ग यानी बाईस बटा सात गुना सात बटा दो गुना सात बटा दो। इसको हल करेंगे, हमें मिलेगा सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। बड़े वृत्त की त्रिज्या हमें पता है सात सेंटीमीटर है, तो अर्धवृत्त ए ई सी एफ बी, ये देखिए ए ई सी एफ बी, इसका हमने क्षेत्रफल निकालना है। कितना होगा, एक बटा दो गुना पाई आर स्क्वायर जो बराबर है एक बटा दो गुना बाईस बटा सात गुना सात गुना सात। इसको हल करेंगे, बहुत आसान है। कितना आएगा, सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज का क्षेत्रफल हम जानते हैं उसका क्या सूत्र होता है, एक बटा दो गुना ए बी गुना ओ सी जो बराबर है एक बटा दो गुना चौदह गुना सात। इस तरह ये हुआ उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हम जानते हैं ये और ये ए बी और सी डी दोनों यहाँ पे नब्बे डिग्री बना रहे हैं। इस प्रकार यहाँ पे एक बटा दो गुना चौदह गुना सात से हम इसका क्षेत्रफल निकाल पाएंगे उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए आगे देखते हैं।
छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर होगा छोटे वृत्त का क्षेत्रफल प्लस अर्धवृत्त AECFB का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ACB का क्षेत्रफल, ठीक है, जो बराबर होगा सतहत्तर बटा दो प्लस सतहत्तर माइनस उनचास। इसमें से सतहत्तर में से उनचास निकाला तो हमारा आया अट्ठाईस और सतहत्तर बटा दो होता है अड़तीस माइन दशमलव पाँच प्लस अट्ठाईस जोड़कर हमें मिलेगा छियासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार हमने इसका क्षेत्रफल निकाला। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न तीन ये है, एक समबाहु त्रिभुज ABC क्षेत्रफल 17,320.5 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस त्रिभुज के प्रत्येक शीर्ष को केंद्र मानकर त्रिभुज की भुजा के आधे के बराबर की त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचा जाता है। देखिए आकृति। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई का हमें मान लेना है तीन दशमलव एक चार और वर्गमूल तीन बराबर लेना है एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच। ठीक है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान से समझिएगा परीक्षा की दृष्टि से। माना समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई ए सेंटीमीटर है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें दे रखा है, कितना दे रखा है? सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका हम सूत्र जानते हैं समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का क्या होता है बच्चों, वर्गमूल तीन बटा चार गुना ए स्क्वायर। इसको हमने इसके बराबर रख दिया सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच के। अब हमें वर्गमूल तीन की हमें वैल्यू दे रखी है एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच, वो हमने यहाँ रखी, बटा चार गुना ए स्क्वायर बराबर है सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच। इससे हम ए का मान निकालेंगे। देखिए कैसे निकालते हैं। ए स्क्वायर बराबर हुआ सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच गुना चार बटा एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच। इसको हम हल करेंगे, देखिए तो हमें मिलेगा चालीस हजार। और इस प्रकार ए स्क्वायर हुआ चालीस हजार और ए हुआ वर्गमूल चालीस हजार का। इसको देखिए, इसको हम लिख पाएंगे 200 गुना 200, इसका मतलब ए का मान आएगा 200 सेंटीमीटर। ठीक है, अब इसको आगे हल करते हैं।
त्रिज्याखंड ADEF का क्षेत्रफल बराबर होगा थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर. थीटा कितना है बच्चों? साठ डिग्री बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना सौ का वर्ग। इस प्रकार ये देखिए, इसको हम ऐसे काट देंगे तो एक बटा छः आ जाएगा गुना तीन दशमलव एक चार, क्योंकि हमें दे रखा था कि हमें पाई का मान तीन दशमलव एक चार यूज़ करना है, गुना सौ गुना सौ। इसको हम हल करेंगे और हमें क्या मिलेगा? पंद्रह हज़ार सात सौ बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल इस प्रकार बराबर हुआ समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस तीन त्रिज्या खंडों का क्षेत्रफल। ये हमें दे रखा है सत्रह हज़ार तीन सौ बीस दशमलव पाँच माइनस तीन गुना पंद्रह हज़ार सात सौ बटा तीन। अब देखिए यहाँ पे तीन हम काट देंगे और इस प्रकार इसको घटा के हमें इसका मान मिलेगा सोलह सौ बीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। आसान था ना बच्चों? खूब अभ्यास करिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक वर्गाकार रुमाल पर नौ वृत्ताकार डिजाइन बने हैं, जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। आकृति देखिए, रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो वृत्त की त्रिज्या कितनी दी हुई है हमें? सात सेंटीमीटर। एक वृत्ताकार डिजाइन का क्षेत्रफल हम जानते हैं कितना होता है बच्चों? पाई आर स्क्वायर. इस प्रकार पाई गुना सात का स्क्वायर होगा बराबर बाईस बटा सात गुना सात गुना सात। इस प्रकार हम इसको हल करेंगे। बाईस को सात से तो हमें मिलेगा एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। वर्ग की भुजा बराबर है बयालीस सेंटीमीटर। इस प्रकार वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा? बराबर होगा भुजा का वर्ग, यानी बयालीस गुना बयालीस, जो होता है एक हज़ार सात सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल हम कैसे निकाल पाएंगे? वर्ग का क्षेत्रफल माइनस नौ वृत्तों का क्षेत्रफल। इसका मतलब एक हज़ार सात सौ चौंसठ माइनस नौ गुना एक सौ चौवन बराबर होगा एक हज़ार सात सौ चौंसठ माइनस एक हज़ार तीन सौ छियासी। इस प्रकार घटा के हमें मिलेगा तीन सौ अठहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
आकृति में ओ ए सी बी केंद्र ओ और त्रिज्या तीन दशमलव पाँच वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। यदि OD बराबर है दो सेंटीमीटर तो निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पहला चतुर्थांश ओ ए सी बी, दूसरा छायांकित भाग। चतुर्थांश की त्रिज्या हमें दे रखी है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ये हम जानते हैं, ये नब्बे डिग्री है और हमें दिया है ओ डी, ये कितना है दो सेंटीमीटर, और हम ये भी जानते हैं त्रिज्या कितनी है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, आइए तो हम चतुर्थांश की त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल कितना होगा नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना सात बटा दो गुना सात बटा दो, जो बराबर होगा ग्यारह गुना सात बटा चार गुना दो। इसको हल करके हमें मिलेगा सतहत्तर बटा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज ओ बी डी का क्षेत्रफल हम निकालेंगे, कितना होगा एक बटा दो गुना ओ बी गुना ओ डी। इस प्रकार एक बटा दो गुना तीन दशमलव पाँच गुना दो, दो ये यहाँ पे कैंसिल हो जाता है और हमें मिलेगा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल हम निकालेंगे, चतुर्था चतुर्थांश का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ओ बी डी का क्षेत्रफल। अब देखिए चतुर्थांश का क्षेत्रफल हम निकाल चुके हैं, कितना है सतहत्तर बटा आठ माइनस तीन दशमलव पाँच। इस प्रकार सतहत्तर बटा आठ माइनस हम इसको क्या लिख सकते हैं सात बटा दो, तीन दशमलव पाँच बराबर होता है सात बटा दो। यहाँ पे हमने आठ और दो का एलसीएम लिया और इस प्रकार सतहत्तर माइनस अट्ठाईस बटा आठ आया और इसको हल करके हमने निकाला उनचास बटा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में एक चतुर्थांश ओ पी बी क्यू के अंतर्गत एक वर्ग ओ ए बी सी बना हुआ है। यदि ओ ए बीस सेंटीमीटर है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई बराबर है तीन दशमलव एक चार। ठीक है, अब इसमें आप ध्यान से देखिए ओ ए बी में ये हमारे पास त्रिभुज है, ओ ए बी, इसको जोड़ लेते हैं। अब हमें ओ ए दिया हुआ है 20 और ये भी होगा 20। इस प्रकार यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम क्या लिख पाएंगे बच्चों, ओ बी स्क्वायर बराबर है O A square plus A B square. इस प्रकार 20 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर बराबर हुआ 400 प्लस 400 जो बराबर होता है 800 के। इस प्रकार ओ बी बराबर हुआ वर्गमूल 800, जिसको हम लिख पाएंगे 20 वर्गमूल 2। देखिए किस तरह है, हमारे पास है 800, इसको हम लिख पाते हैं 20 गुना 20 गुना 2। इस प्रकार 20 गुना 20 हम बाहर निकाल लेंगे और 20 वर्गमूल 2 ओ बी का मान आ जाएगा। ठीक है, आइए चतुर्थांश की त्रिज्या हुई 20 वर्गमूल 2 सेंटीमीटर। अब इसकी मदद से हम छायांकित क्षेत्रफल निकालेंगे। चतुर्थांश का क्षेत्रफल, इसका हमें सूत्र पता है 90 डिग्री बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर, जो बराबर होगा एक बटा चार गुना पाई गुना बीस वर्गमूल दो का वर्ग। इसको हम हल कर लेते हैं। एक बटा चार गुना तीन दशमलव एक चार गुना बीस वर्गमूल दो गुना बीस वर्गमूल दो। इस प्रकार ये हमें मिलेगा तीन दशमलव एक चार गुना बीस गुना बीस। क्यों? क्योंकि ये वर्गमूल दो गुना वर्गमूल दो, इससे हम कैंसिल कर देंगे और हमें मिलेगा 628 सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ पर वर्ग का क्षेत्रफल हुआ भुजा का वर्ग जो बराबर है 20 का वर्ग यानी 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार छायांकित भाग का क्षेत्रफल हुआ चतुर्थांश का क्षेत्रफल माइनस वर्ग का क्षेत्रफल। ये हम निकाल चुके हैं 628 सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस 400 सेंटीमीटर स्क्वायर और इस प्रकार हमें 228 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा छायांकित भाग का क्षेत्रफल आया। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। ए बी और सी डी केंद्र ओ तथा त्रिज्याओं 21 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर वाले दो संकेंद्रीय वृत्तों के क्रमशः दो चाप हैं। यदि कोण ए ओ बी 30 डिग्री का है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर होगा त्रिज्यखंड ए ओ बी का क्षेत्रफल माइनस ओ सी एफ डी का क्षेत्रफल, जो बराबर है तीस बटा तीन सौ साठ गुना पाई गुना इक्कीस का वर्ग माइनस तीस बटा तीन सौ साठ गुना पाई गुना सात का वर्ग। इसको हम हल कर लेंगे और हमें क्या मिलेगा बच्चों, एक बटा बारह गुना पाई 21 का वर्ग होता है 441 माइनस सात का वर्ग होता है उनचास। देखिए इसको हमने उभयनिष्ठ यहाँ पे ले लिया है। एक बटा बारह गुना पाई और यहाँ पे हुआ चार सौ इकतालीस माइनस उनचास। इसको हल करके हमें मिलेगा एक बटा बारह गुना बाईस बटा सात गुना तीन सौ बानवे। इसको भी हल कर लेंगे, तीन सौ आठ बटा तीन मिलेगा और भाग देने पर एक सौ दो दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल आएगा। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में ए बी सी त्रिज्या 14 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है तथा बी सी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्त खींचा गया है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, ध्यान से समझिएगा। चतुर्थांश की त्रिज्या कितनी है? 14 सेंटीमीटर। चतुर्थांश मतलब ये 90 डिग्री है और यहाँ से ये एक अर्धवृत्त खींचा गया है। चतुर्थांश का क्षेत्रफल का सूत्र हम जानते हैं 90 डिग्री बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर, जो बराबर हुआ एक बटा चार गुना पाई गुना चौदह का वर्ग। इस प्रकार एक बटा चार गुना बाईस बटा सात गुना चौदह गुना चौदह जो बराबर हुआ एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम BC स्क्वायर को बराबर लिख सकते हैं AC square plus AB square. ठीक है, तो BC स्क्वायर बराबर हुआ चौदह स्क्वायर प्लस चौदह स्क्वायर। ये देखिए ये चौदह है और ये भी चौदह है। ठीक है, तो इस प्रकार एक सौ छियानवे प्लस एक सौ छियानवे बराबर हुआ तीन सौ बानवे। बी सी बराबर हुआ वर्गमूल तीन सौ बानवे, जिसको हम हल करके निकालेंगे वो आएगा चौदह वर्गमूल दो। अब देखिए आगे हम कैसे हल करते हैं इसको। इसलिए अर्धवृत्त का व्यास हुआ BC यानी चौदह गुना वर्गमूल दो। अर्धवृत्त की त्रिज्या कितनी हुई? इसकी आधी, इसका मतलब सात वर्गमूल दो सेंटीमीटर। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बटा दो पाई आर स्क्वायर हुआ, जो बराबर हुआ एक बटा दो गुना पाई गुना सात वर्गमूल दो का स्क्वायर, जो बराबर हुआ एक बटा दो गुना बाईस बटा सात गुना सात वर्गमूल दो गुना सात वर्गमूल दो, जो बराबर हुआ एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर।
त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल हम जानते हैं कैसे निकालते हैं, एक बटा दो गुना ए सी गुना ए बी। इस प्रकार एक बटा दो गुना चौदह गुना चौदह, ये हमने यहाँ पे इससे काट दिया और सात को चौदह से गुना करेंगे तो अट्ठानवे सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर हुआ त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल प्लस अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस चतुर्थांश का क्षेत्रफल। इस प्रकार अट्ठानवे प्लस एक सौ चौरानवे माइनस एक सौ चौरानवे ये कट हो गया और हमें अट्ठानवे सेंटीमीटर स्क्वायर इसका उत्तर आया। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखें। आकृति में छायांकित डिज़ाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो 8 सेंटीमीटर त्रिज्याओं वाले दो वृत्तों के चतुर्थांश के बीच उभयनिष्ठ है। देखिए ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। चतुर्थांश डी ए एफ सी, ये देखिए ए बी सी डी, हमें डी ए एफ सी, ये इसको हम एफ मान लेते हैं। डी ए एफ सी का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे बच्चों? 90 डिग्री बटा 360 पाई आर स्क्वायर सूत्र द्वारा, जो बराबर है एक बटा चार गुना पाई गुना आठ का वर्ग। इस प्रकार एक बटा चार गुना बाईस बटा सात गुना आठ गुना आठ हम लिख पाएंगे और इसको हल करके हमें मिलता है तीन सौ बावन बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज एडीसी का क्षेत्रफल हम आराम से निकाल सकते हैं। क्या है सूत्र हमारे पास? एक बटा दो गुना डी सी गुना ए डी। इस प्रकार एक बटा दो गुना आठ गुना आठ जो बराबर हुआ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए अब आगे देखते हैं हम कैसे हल करेंगे इसको। वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर होगा चतुर्थांश डी ए एफ सी का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल। ये हम निकाल चुके हैं तीन सौ बावन बटा सात माइनस बत्तीस। इसको हल करके हमें मिला तीन सौ बावन माइनस दो सौ चौबीस बटा सात। इस प्रकार एक सौ अट्ठाईस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर वृत्तखंड का क्षेत्रफल हुआ। छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल कितना होगा? दो वृत्तखंडों के क्षेत्रफल के बराबर, इसलिए हम इसको दो से गुना कर देंगे। दो गुना एक सौ अट्ठाईस बटा सात जो हुआ दो सौ छप्पन बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, आकृति में दर्शाए गए छायांकित खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृति आपके सामने है, ठीक है। अगला प्रश्न, एक त्रिभुजाकार क्षेत्र की भुजाएं 15 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर और 17 सेंटीमीटर हैं। इस खेत में चरने के लिए इसके तीनों कोनों से एक गाय, एक भैंस और एक घोड़े को अलग-अलग 7 मीटर लंबी रस्सियों से बांध दिया गया है। खेत के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिनमें ये तीनों पशु चर नहीं पाएंगे। ठीक है बच्चों, बड़ा प्यारा प्रश्न है ना, अभ्यास करिएगा। अगला प्रश्न लीजिए। एक घड़ी की मिनट वाली सुई की लंबाई 5 सेंटीमीटर है। प्रातः छः बज के पाँच बजे से प्रातः छः बज के चालीस मिनट बजे तक के समय काल में इस सुई द्वारा तय किए गए या घूमे गए क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चौथा प्रश्न, किसी वृत्त के 200 डिग्री केंद्रीय कोण वाले एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल 770 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए। प्रश्न पाँच, बराबर त्रिज्या 7 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले चार वृत्ताकार गत्ते के टुकड़ों को एक कागज़ पर इस प्रकार रखा गया है कि प्रत्येक टुकड़ा अन्य दो टुकड़ों को स्पर्श करता है। इस टुकड़ों के बीच में परिबद्ध भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, कोशिश करिएगा। आइए अब हम सारांश देख लेते हैं आज हमने क्या पढ़ा। त्रिज्या आर वाले वृत्त के एक त्रिज्याखंड जिसका कोण अंशों में थीटा है के संगत चाप की लंबाई थीटा बटा 360 गुना दो पाई आर होती है। दूसरा, त्रिज्या आर वाले वृत्त के एक त्रिज्याखंड जिसका कोण अंशों में है का क्षेत्रफल थीटा बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर होता है। एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर होता है संगत त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस संगत त्रिभुज का क्षेत्रफल। ठीक है बच्चों, तो आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।